Welcome back एक न्यू वीडियो गाइस। तो इसी वीडियो में हम लोग बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 72 नंबर क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं, थोड़ा सा लग रहा है कॉम्प्लिकेटिव है बट बहुत ही ईजी है। तो इसको ऐसे हम लोग स्टेप बताएंगे, just, uh, one and two simple step पे हम लोग इसको प्रॉब्लम को सॉल्यूशन करेंगे, राइट। तो ये शायद कभी प्रैक्टिस किया कि नहीं आई डोंट नो, बट अगर आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो ये बहुत ही ईजी हो जाएगा, है ना। तो आप लोग को सबको तो करना पड़ेगा, ये तो कॉम्पिटिटिव है ना। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करके इसको शुरू कर लेते हैं। एक्चुअली ये जो सिस्टम देख पा रहे हैं, एक्चुअली ये डीसी का रिंग सिस्टम है जहाँ पे, अ, एनर्जी ट्रांसफ़र हो रहा है, राइट। तो ये डिस्ट्रीब्यूटेड हो रहा है, तो यहाँ से वोल्टेज इन हो रहा है। तो चलिए बाद में बताते हैं, पहले क्वेश्चन तो पढ़ लेते हैं, उसके बाद सॉल्यूशन में जाते हैं, ठीक है। क्वेश्चन बोल रहा है ए 400 मीटर्स, तो यहाँ पे थोड़ा सा रॉन्ग है, ठीक है। ये 400 मीटर नहीं होगा क्योंकि जब हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तभी बताएंगे। एक्चुअली ये 300 मीटर्स है, ठीक है। आप करेक्शन कर सकते हैं, नहीं तो क्वेश्चन आंसर नहीं होगा। ये जो 70 प्लस 90 प्लस 80 एंड 60 लेके कितना होता है, 300 होता है, राइट। तो ये याद रखें 300, uh, metres ring distribution has a load shown, okay, in below figure this one indication कर रहा है, और the distance are in the metres, जहाँ पे जितना भी डिस्टेंस दिया हुआ है यहाँ पे, तो इंडिकेशन कितना पे है, 70 metre, 90 metres, 80 metres and 60 metres, right. The resistance of each conductor दे दिया, ईच एंड एवरी कंडक्टर का रेजिस्टेंस होता है कितना, 0.2 ओम पर थाउजेंड्स मीटर, ये ध्यान रखना पड़ेगा। इसका मतलब बोलने के लिए कोशिश कर रहा है, अगर 1000 मीटर्स है, सपोज ये पकड़ लिया 1000 मीटर्स, थाउजेंड्स मीटर में उसका रेजिस्टेंस वैल्यू कितना है, जीरो पॉइंट, देख लेते हैं, zero point two, zero point two ohms. That means एक कंडक्टर जब हम लोग यूज करते हैं, एक कंडक्टर के अंदर तो रेजिस्टेंस प्रॉपर्टी रहेगा ना, वही बोल रहे हैं जब पर थाउजेंड मीटर पे रेजिस्टेंस है 0.2, क्लियर, ओके। अभी बढ़ते हैं नेक्स्ट जो पॉइंट से लाइन है, and the load tapped of the point B C D, that means यहाँ पे बोलने के लिए कोशिश कर रहे हैं लोड को हम लोग कहाँ से कहाँ से ले रहे हैं, बी से टैप कर रहे हैं लोड, जहाँ पे कितना एम्पियर्स है, 100 एम्पियर्स, क्लियर। तो यहाँ से जो लोड दे रहा है उसका लोड का कैपेसिटी कितना है, 100 एम्पियर्स, राइट। उसके बाद हम लोग देखेंगे सी का देखेंगे, तो सी जो देख पा रहा है, सी पे जो लैब मतलब लोड जो टैप हो रहा है 70 एम्पियर, राइट। और ऑप्शन डी, जो डी पॉइंट पे, ऑप्शन डी नहीं है, डी पॉइंट से जो एनर्जी को टैप कर रहा है उसके लिए जो करंट है 50 एम्पियर, राइट, ओके। इसी टाइप का क्वेश्चन और एक भी है, तो जहाँ पे, अ, वोल्टेज फाइंड आउट करने के लिए बोला, ठीक है, आगे जाके बताएंगे। और यहाँ पे उसके बाद बोला क्या फाइंड आउट करना है, इसी से सोर्स ऑफ वोल्टेज कितना है, 240 वोल्ट है, जहाँ पे सप्लाई वोल्टेज 240 वोल्ट है, और यहाँ से एनर्जी टैप कर रहा है 100, 70 और 50, जहाँ पे हम लोग को आई फ्लो हो रहा है यहाँ से, ध्यान रखना पड़ेगा। तो हम लोग यहाँ पे जो के वी एल अप्लाई करेंगे यहाँ से स्टार्ट होगा, जस्ट के वी एल का जस्ट के वी एल का कंसेप्ट है और कुछ नहीं है, ओके राइट।
सॉरी एंड तो यहाँ पे टोटल करंट हम लोगों को कितना, कितना है वो पता नहीं है। तो टोटल करंट आप लोग बोल सकते हैं कि यहाँ से जो एनर्जी टैप कर रहा है यहाँ से इसको ऐड कर देंगे कि करंट आ जाएगा, नहीं, बिल्कुल नहीं होगा। तो यहाँ से पूछा है कि करंट आई ओके ए डी के अंदर, ए डी ब्रांच के अंदर फाइंड करने के लिए बोला। तो इसका मतलब आई को करंट फाइंड आउट होगा ए डी के अंदर। तो ए डी के अंदर करंट फाइंड आउट करने के लिए हम लोग को सबसे पहले जो स्टेप फॉलो करना पड़ेगा तो वो स्टेप हम लोग आगे जाके बताएंगे और बिल्कुल हम लोग एक्सप्लेन के साथ करेंगे, राइट। ये शायद आप देख पा रहे हैं, एक्चुअली मैंने ड्रॉ कर चुका हूँ, लेकिन ये है, ये रहा आपके पास इमेजेस, ओके। तो ये 70, 90, 80 एंड 60 जहाँ से एनर्जी टैप हो रहा है ऑलरेडी बता चुका हूँ। This is the step one. Step one calculation करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो इमेज है इसके अंदर जो रेजिस्टेंस कितना है ये पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा, राइट। ओके, सिंपली अगर लॉजिक का बात करते हैं, थोड़ा यहाँ से आप देख पा रहे हैं थाउजेंड मीटर पे अगर रेजिस्टेंस 0.2 ओम्स होता है तो 1 मीटर पे कितना होगा, very simple, 0.2 divided by thousands. Actually ये जो क्वेश्चन है आ, तो हम लोग जितना डिस्क्राइब करने के लिए लेंदी होगा, लेकिन आप लोग अगर आ, इसको प्रैक्टिस करें तो ये जो कैलकुलेशन है ना ईजी हो जाएगा, क्योंकि पॉइंट पे है, दिखाते हैं बाद में जाके। तो 70 मीटर पे, सो यहाँ से ए से डी तक जो मीटर्स है यहाँ पे रेजिस्टेंस कितना होगा, ज़्यादा रहेगा। 1 से अगर zero point two point, zero point two divided by thousand होता है तो 70 मीटर में ज़्यादा होगा, तो zero point two divided by thousand into seventy, ऐसा करते करते हम लोग सभी का निकालना पड़ेगा। जैसे ए डी के अंदर रेजिस्टेंस, डी सी के अंदर रेजिस्टेंस और सी बी के अंदर रेजिस्टेंस एंड लास्ट वन जो बी और ए के अंदर रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना ही होगा। ओके, मैंने ऑलरेडी कर चुका हूँ, आप लोग करके देखेंगे। जो ये जो ए डी के अंदर जो रेजिस्टेंस कितना है, point zero point zero one four. Same process हम लोग अप्लाई करेंगे डी सी के अंदर, राइट। तो डी सी के अंदर हम लोग जब अप्लाई करेंगे कितना होगा, zero point two divided by thousand into ninety. Same process आगे बढ़ेंगे और इसका आंसर हो गया zero point zero one eight. Clear. Okay, अभी आते हैं सी बी के अंदर, राइट। सी बी के अंदर resistance zero point two divided by thousands into eighty. अगर हम लोग इसको कैलकुलेशन करेंगे तो ये देख पा रहे हैं zero point zero one six ohm. आगे बढ़ते हैं जो, ओके रेजिस्टेंस बी ए के अंदर, दैट मीन्स बी ए के अंदर जो रेजिस्टेंस है मतलब 60 के अंदर zero point two divided by thousand into sixty metres and इसका फाइनल जो आंसर आता है zero point zero one two ohms. Okay, ये जो, अ, 1 2 3 4, ओके, जो 4 कंडीशन है ये निकालना पड़ेगा, क्योंकि आगे जाके हम लोग करंट को फाइंड आउट करने के लिए जो केवीएल डालेंगे इसके अंदर केवीएल लूप डालना पड़ेगा। ओके, ओके, तो केवीएल अप्लाई करने का पहले ओके जो स्टेप है स्टेप 2 हम लोग को, आ, जानना बहुत ही ज़रूरी है। तो स्टेप 2 क्या है देखिए, तो यहाँ पे देख पा रहे हैं जो इमेजेस है, मैं ये इमेज को शो करता हूँ तो शायद अच्छा रहेगा, और यहाँ से मैं ड्रॉ कर लेता हूँ, ठीक है। तो करंट फाइंड आउट करना है, ठीक है। एक्चुअली करंट तो यहाँ पे अननोन है, बट यहाँ पे करंट दे चुका है। ए डी के अंदर करंट कितना है ये फाइंड आउट करके हम लोग लिखना है। ये करंट, ओके, ए डी के अंदर करंट हम लोग लिखेंगे, ए डी के अंदर कितना है, आई करंट है, ये क्लियर है, ओके। उसके बाद डी एंड सी पॉइंट के अंदर करंट कितना है, current D and C point के अंदर करंट हम लोग लिखेंगे ये टोटल आई करंट से अगर माइनस लोड करंट करेंगे, माइनस लोड करंट 50 माइनस कर देंगे, मतलब सब्सट्रैक्ट कर देंगे, तो आ जाएगा, जो पॉइंट के अंदर, मतलब ये जो पॉइंट के अंदर, यहाँ के अंदर जो करंट, कितना फ्लो हो रहा है वो पता चल जाएगा, राइट। अभी आते हैं current of C and B के अंदर करंट कितना है, राइट। सी एंड बी के अंदर करंट हम लोग लिखेंगे आई से अगर माइनस करेंगे कितना, आई के अंदर माइनस करेंगे, यहाँ पे 50 है, ओके राइट, देख पा रहे हैं 50 एंड 70, राइट, उसको ऐड करेंगे आई माइनस हंड्रेड ट्वेंटी माइनस कर देंगे, उसको ऐड करने के बाद इसको माइनस करेंगे तो यहाँ का करंट आ जाएगा, राइट। तो अभी जो कंडीशन है हम लोग अभी निकालेंगे बी एंड ए के अंदर, ओके, सी बी के अंदर हो गया और बी सी के अंदर हो गया, ठीक है, राइट। और लास्ट जो पॉइंट है बी ए के अंदर करंट हम लोग फाइंड आउट करेंगे, आई से अगर माइनस करते हैं टोटल करंट कितना, देखो यहाँ पे 50 प्लस 70 प्लस 100 ऐड करके अगर माइनस करेंगे, ये देख पा रहा है टू टू जीरो, दो सौ हो रहा है, टू हंड्रेड हो रहा है, तो माइनस करेंगे तो इसी जगह पर ए एंड बी का करंट हम लोग फाइंड आउट हो जाएगा, क्लियर, ओके। ये करंट सेकेंड, सेकेंड जो स्टेप है ये जानना बहुत ही ज़रूरी है, second step to N D step, okay, मैं लिख दिया क्योंकि देखो ये स्टेप 1 था, this is the step 1, resistance हम लोग फाइंड आउट कर चुका हूँ, ये देख पा रहा है, और इसको करंट फाइंड आउट कर चुका हूँ। अभी जो अप्लाई करेंगे के वी एल वाला जो चीज़, बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है, और इसको फाइंड आउट करते हैं, राइट। तो पहले वाला जो ग्राफ्स देख पा रहा है हम लोग इमेज से फाइंड आउट करेंगे, तो यहाँ का पोटेंशियल ड्रॉप हम लोग करेंगे, ठीक है। तो अगर सिंपली अगर क्लोज लूप सर्किट के अंदर एक केवीएल अप्लाई करते हैं तो हम लोग, आ, उसी केवीएल क्या होता है, देखो आई आर ड्रॉप हम लोग लिख सकते हैं, करंट कितना है, आई करंट फ्लो हो रहा है, आई ए, क्लियर लिख दिया। उसके साथ जो रेजिस्टेंस है, कितना रेजिस्टेंस है हम लोग ऑलरेडी निकाल के रखा है, ए डी के अंदर रेजिस्टेंस 0.014, राइट। तो इसलिए हम लोग लिखेंगे इसको मल्टीप्लाई 0.014, ओके, प्लस करेंगे, समेशन कर रहा हूँ, तो डी सी के अंदर जो पोटेंशियल ड्रॉप है वो फाइंड आउट करेंगे। इसको लिखेंगे करंट कितना है टोटल, यहाँ पे डी सी के अंदर करंट है आई माइनस फिफ्टी, ओके, आई मतलब, आ, करंट है यहाँ पे, तो यहाँ से हम लोग लिख सकते हैं, पहले रेजिस्टेंस लिख लेते हैं, यहाँ का रेजिस्टेंस ऑलरेडी फाइंड आउट करके रखा हूँ डी सी के अंदर 0.018, राइट, 0.018, और इसका जो, आ, करंट है आई ए माइनस फिफ्टी, क्लियर। अभी बढ़ते हैं, प्लस कर लेते हैं, ओके।
अभी आते हैं सी बी के अंदर, राइट। सी बी के अंदर कितना है यहाँ पे देखेंगे, डी सी हो गया, ओके, सी बी और बी सी के अंदर जो रेजिस्टेंस zero point zero one six, तो zero point zero one six, right. इसके अंदर जो करंट है, करंट देख लेते हैं यहाँ पे, देखो इसके अंदर करंट है, आ, हम लोग लिखेंगे आई मतलब current minus hundred twenty, clear, okay. नीचे लिख लेते हैं, प्लस करते हैं, ओके। लास्ट जो वन से हम लोग लिखेंगे जो ए वाला सीन है, okay, last R B A के अंदर जो रेजिस्टेंस है कितना देखेंगे, देखो यहाँ पे देख पा रहा है बी एंड ए के अंदर जो रेजिस्टेंस है, ए वाला रेजिस्टेंस है zero point zero one two, right. तो यहाँ से लिख सकते हैं zero point zero one two और इसका करंट है, हम लोग करंट डायरेक्ट लिखेंगे, ये देख पा रहे हैं यहाँ का करंट है total current minus two two zero equal to zero. एक क्लोज लूप के अंदर अगर हम लोग अगर के वी एल अप्लाई करते हैं तो total summation of the potential drop equal to zero, clear, okay. तो इसको नॉर्मली सॉल्यूशन करते हैं, सॉल्यूशन करने के बाद थोड़ा सा स्टेप लंबी होगा तो इसलिए मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, ओके। इसको सिंप्लीफाई अगर नॉर्मल करते हैं, आई ए जैसे है ऐसे रख देते हैं, zero point zero one four है, राइट, प्लस रखते हैं। अगर इसको हम लोग नॉर्मली मल्टीप्लाई करते हैं कितना हो जाएगा zero point zero one eight I A, okay, minus करते हैं तो इसको साथ अगर इसको हम लोग अगर, अ, क्या करें मल्टीप्लाई करें तो क्या होगा, माइनस है तो इसको मल्टीप्लाई करने के बाद आ जाएगा 0.9 हो जाएगा, राइट, क्लियर, ओके। अब लोग कैलकुलेशन करेंगे, उसके बाद प्लस है तो इसको अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो हो जाता है zero point zero one six I, okay. आई ये लिखने का ज़रूरत नहीं है, बस लिख भी सकता है, ठीक है, मैं यहाँ पे छोड़ दिया, आई ए लिख सकते हैं, आई ए और ओके, तो आई ए यहाँ पे लिख लेते हैं, प्लस, ओके, प्लस कर लेते हैं, उसका सॉरी माइनस होगा, यहाँ पे माइनस हो जाता है, तो zero point zero one six multiply hundred twenty के साथ अगर मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आ जाता है, तो यहाँ से आ जाता है one nine one point nine two plus next जो है हम लोग लिखते हैं zero point zero one two I A minus, अगर इसको आप लोग नॉर्मली इसको कैलकुलेशन करें, उसको माइनस से माइनस रखा और इसको मल्टीप्लाई करें zero point zero one two multiply two two zero, तो कितना हो जाएगा two point six four equal to zero, clear. इसको अगलो सिंप्लीफाई करेंगे, ओके, इसको मार्क कर लेते हैं पहले कितना आई है, तो यहाँ से आई ए है, ओके, और यहाँ से आई ए है, और यहाँ से आई ए है, और यहाँ पे है। तो इसको अगर समेशन करें, ऐड करें, पहले इसको ऐड कर लेते हैं, ऐड करने के बाद आ जाएगा, यहाँ से देख पा रहे हैं, राइट, ऐड करने के बाद आप लोग ऐड करेंगे आई ए टोटल हो जाता है। अगर ये जो साइड वाला जो डिजिट है इसको नॉर्मली हम लोग ऐड करते हैं तो कितना हो जाएगा 0.06। और यहाँ से ग्रीन कलर से हम लोग मार्किंग कर देते हैं, ये जो नॉर्मल डिजिट है 0.9 माइनस देख पा रहे हैं 1.92, राइट, और लास्ट वन जो है 2.64, इसको ऐड करते हैं। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, इसको, अम, इक्वल करके अपोजिट साइड में लेके जाएंगे। अपोजिट साइड में लेके जाने के बाद क्या होगा, ये जो माइनस है प्लस हो जाएगा, तो फाइनली आ जाता है 5.46। आप लोग कैलकुलेट करेंगे, ओके। तो उसके बाद हम लोग को आई को फाइंड आउट करना है, I A equal to 5.46 divided by 0.06। Simply इसको अगर कैलकुलेशन करेंगे आई ए का आ जाएगा कितना है, इसको अगर डिवीजन करेंगे तो 91। देखते हैं ऑप्शन में 91 एम्पियर है कि नहीं, वही तो पूछा था। जो इसके अंदर ये जो देख पा रहा है, थोड़ा साइड कर लेते हैं, ए, ए डी के अंदर जो करंट है आई करंट है, वही I current कितना जा रहा है, मतलब आई ए करंट कितना है। तो यहाँ से ऑप्शन दिया था 100 ampere, option 2 91 ampere, option 3 41 ampere, option 4 129 ampere. Clear. तो इसका राइट आंसर है 2 is the right answer. Clear.